है लो फ्रेंड्स मैं दॉक्टर काजल मंगुक्या गाइनकोलोजिस्ट और आईविफ स्पेशलिस्ट प्रेक्टिसिंग सिंस मोर दें 15 यर्स अट और्किड हॉस्पिटल और आईविफ सेंटर सूराग नमश्कार आज हम बात करने वाले है जो आयूए सिरीज है उसमें कि सीम अरण देखता है कि फिमेल में और में एंक्जाइटी लेवल बहुत ज्यादा होता है फ्लस कils अ Musg नहीं होते है, semen collection at the center, तो दो method होते है, one is ideal जो है, that is semen collection at the center, जो भी center पर आपका treatment चल रहा है, वहाँ पर ही अगर आप semen collection करवाते हो, तो that is ideal, और अगर नहीं possible होता है, तो home collection के लिए भी advice कर सकते है, और generally जो semen collection किया जाता है, that is with the masturbation, और काफी बार ऐसा हमने देखा है कि, suppose आपका जो sample है, वह inadequate है, या तो जो viscosity है, वह बहुत ज्यादा है, तो आपको ऐसा भी advice कर सकते हैं कि, तीन sample जो है, ejaculatory sample, डिफरेंट डिफरेंट कंटेनर में आपको collect करने होता है, बट generally हमने देखा है कि, जो first sample जो होता है, वह generally ideal होता है, उसमें जो sperm count जो रहता है, वह high रहता है, maximum रहता है, motility भी अच्छी रहती है, और दूसरी important बात, जो ध्यान में रखनी है, जो भी couple का IOI treatment चल रहा है, या तो IOI treatment करवाने के लिए जाने वाले हैं, कि जो abstinence है, वह minimum 2-3 days का abstinence होना चाहिए, ताकि जब भी आपकी procedure होने वाली है, वादे, जो semen sample है, उसका जो volume है, वह अच्छे से मिल पाए, और जो motility है, या तो जो sperm count है, वह अच्छे से मिल पाए, और जनरली हम जो expect करते हैं, कि आपका जो washed semen sample है, उसमें जितना motility अच्छा रहेगा, जनरली हम देखते हैं, मारे center पे कि 90-95% motility होती है, so that is an ideal sample, कि हमें अच्छा motility मिलेगा, तो जो आपकी success rate है, वह हमेशा बढ़ जाएंगे, so friends, यह मैंने बताया, आपको semen collection कैसे करना है, और before going for the IUI procedure, और काफी बार ऐसा होता है, कि जो कोई patient है, जिन में ejaculation possible नहीं होता है, तो उनको उसके लिए medicine वगेरा की भी help लेनी पढ़ सकती है, और या तो mechanical devices जो आते हैं उसकी भी help की ज़रूरत पढ़ सकती है, so thank you friends for watching this video, any queries अगर आपको है इस topic के related तो जरूर से comment box में लिख दीजिए, thank you.